मात्र 10 से 50 रुपए खर्च करके कुछ ऐसे फूलों वाले पौधे अगर आपके गार्डन में आए जो परमानेंट हैं, जो कभी भी ख़राब नहीं होते हैं, छोटे से गमले में भी लग जाते हैं, ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत भी नहीं है, ना उनको ज़्यादा खाद की ज़रूरत है। तो ऐसे पौधों को आप फटाफट अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं अगस्त के महीने में, क्योंकि ये पौधे इस टाइम हमें नर्सरी में ढेरों सारे रंगों के साथ कम दामों में मिल रहे हैं। तो hello friends, once again welcome back to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ उन्हीं फूलों के पौधों के नाम शेयर करूंगी जो सावन में भरपूर मात्रा में हमें बहुत सारे रंगों में फूल देते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। सीजनेबल जो फूलों वाले पौधे होते हैं उनमें से कुछ ऐसे फूलों वाले पौधे होते हैं जो सीजन में ही हमें नर्सरी में दिखने को मिलता है, उसके बाद ये पौधे हमें नहीं दिखते हैं। उनमें से हमारा ये अलमंडा का प्लांट है। अलमंडा का जो फ्लावर होते हैं काफ़ी बिग साइज़ के इनके फ्लावर होते हैं और बहुत ही कम देख रेख में चलने वाला, कम खाद में बहुत सारे ढेरों फूल देने वाला ये पौधा है। हमें इस टाइम अगर नर्सरी में इनके कलर मिल रहे हैं, साथ ही पौधे कोई भी आपको मिल रहा है, तो आपके आसपास छोटे से बड़े नर्सरी में विज़िट कीजिए और वहाँ से पचास रुपये या सौ रुपये खर्च करके इस पौधे को आप परचेज़ कर सकते हैं। अगस्त के बाद अलमंडा का पौधा हमें नर्सरी में दिखने को नहीं मिलता है। ये पौधा बहुत सारे प्लस पॉइंटों के साथ हमारे गार्डन में आता है, जैसे छोटे से गमले में लग जाता है, ज़्यादा खाद की इसे ज़रूरत नहीं होती है। सन लविंग प्लांट है, धूप इसे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ऐसे ही खिलते हुए बहुत सारे कलरों में ये पौधा चाहते हैं तो इस टाइम आप नर्सरी से ज़रूर लाएं। अगला हमारा हार सिंगार है। हार सिंगार एक लक्की प्लांट होता है और गार्डन में रखना या घर में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये पौधा मैं लास्ट ईयर परचेस करके लाई थी, इसका दो या तीन ही ब्रांच था और आज की डेट में देखिए कितने सारे ब्रांचेस मैंने तैयार किए हैं। कैसे ये मैं ऊपर की इनकी जो दो लीव्स न्यू ग्रो होती है, बस यहीं से मैं इनकी पिंच कर देती हूँ। पिंच करने से यहीं से दो से तीन न्यू सूट्स और ग्रो हो जाते हैं। पौधा जितना ज़्यादा घना होता है उतनी ही अधिक इसमें कलियाँ लगती है और जब फूल खिलते हैं तो दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है। ये पौधा भी हमें तीस से चालीस रुपये में मिल जाता है। तो समय रहते हुए अगर आप नर्सरी में जा रहे हैं इस टाइम अगस्त महीने में, तो आप इस पौधे को परचेज़ कर सकते हैं। सीजनेबल पौधों में से कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो परमानेंट फ्लावरिंग वाले पौधे होते हैं। उनमें से हमारा ये पेंटास का पौधा है। पेंटास बारह महीने हमारे गार्डन में फूल देता है, वो भी कम देख रेख में, और अगर आप फर्टिलाइज़र ना भी दे रहे हैं तो भी इन पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है।
ये जो पौधा है मात्र तीस से पच्चीस रुपये में हमें छोटा सा एक पौधा मिल जाता है, वो भी August के महीने में। साथ ही कलर, गुच्छों में फ्लावरिंग करने वाला ये पौधा है और शेड लविंग प्लांट भी होता है ये। कुछ पौधे बल्ब से ग्रो होते हैं और जो सस्ते और बहुत ही मजबूत और लॉन्ग टाइम तक चलने वाला पौधा होता है, जो हमारे गार्डन में अगर एक पौधा आ जाए तो उसी एक पौधे से हम हज़ारों पौधे एक ही सीज़न में तैयार कर सकते हैं। वो होती है हमारी लिली। लिली की अनगिनत वैरायटी होती है, साथ ही अनगिनत कलर की कॉम्बिनेशन भी होती है। लिली को इस टाइम ज़रूर परचेज़ करें आप। इसका एक बल्ब हमें दस रुपये में मिल जाता है और ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हैं या नर्सरी वालों से परचेज़ कर सकते हैं। कलर कॉम्बिनेशन देखिए आप परचेज़ करिए, काफ़ी सुंदर लगता है। छोटे से गमले में लग जाता है जिसे खाद की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। अगला हमारा ब्लीडिंग हार्ट है। ब्लीडिंग हार्ट बहुत ही प्यारा एक पौधा है और मुझे बहुत ही पसंद है, क्योंकि ये पौधे मल्टीप्लाई भी बहुत जल्दी हो जाते हैं और छोटे से पौधे में आप देख सकते हैं कितनी अधिक मात्रा में फूल भी देते हैं। इसकी प्रूनिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप इसकी लंबाई नहीं बढ़ा रहे हैं तो प्रूनिंग ज़रूर करें। जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होगी उतनी ही अधिक आपका पौधा फूल देगा, चाहे आप छोटे से गमले में लगाएं चाहे बड़े से गमले में लगाएं। मिलते हैं ये सीजन में, लेकिन है ये एक परमानेंट पौधे जो कम देख रेख में हमारे गार्डन में ढेरों हमें फूल देते हैं। और इस टाइम आपको नर्सरी में इनके बहुत सारे कलर भी मिल जाएंगे, तो आप इस टाइम इसे परचेज़ कर सकते हैं। अगला हमारा मधुमालती है। मधुमालती का नाम सुन के ही सभी सोचते हैं कि बहुत बड़ा पौधा है, हमारे पास लगाने की जगह नहीं है। तो इनकी जो हाइब्रिड वैरायटी, ड्रॉप वैरायटी है, ये सामने आप देख सकते हैं। फूल सेम कलर के खिलते हैं, लेकिन पौधे की हाइट छोटी रहती है। इस पौधे में एक बात ध्यान रखना होता है कि इस टाइम इनकी ब्रांचेस बहुत लंबाई तक पहुंच जाती है, तो कट करके आप छोटा बना के रखें इस पौधे को और इससे ढेरों फूल ले सकते हैं। इनके फूलों में से बहुत अच्छी खुशबू आती है और हर रोज़ इनका कलर चेंज होता रहता है। कुछ फूल तो ऐसे होते हैं जो एक बार खिलते हैं और कम से कम एक से डेढ़ महीने तक ऐसे ही फ्रेश हमारे प्लांट में लगे रहते हैं, जिनको देखकर बिल्कुल भी बिलीव नहीं होता है कि इतना पुराना फूल ये खिला होगा, क्योंकि इनके फूलों का रंग ही इतने फ्रेश और ताज़ा दिखने में लगता है। ये हमारा एक्जोरा जो शेड लविंग प्लांट है, जिसे ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है, मॉर्निंग की सनलाइट इनके लिए काफ़ी होती है। जब इनके फूल पूरी तरीके से खिल जाए तो अब इनको शेड में रखें जहाँ रोशनी इसे बहुत भरपूर मात्रा में मिले। एक्जोरा हमें हंड्रेड रुपीज़ के बीच में मिल जाता है। अगला हमारा मोगरा है। मोगरा बहुत ही खुशबूदार पौधा होता है। इनकी फूलों में से बहुत अच्छी सुगंध आती है। सुगंध की वजह से इस पौधे को ज़रूर लगाना चाहिए।
इनके फूलों का जो कलर होता है वो वाइट ही होता है। वाइट में बहुत ही प्यारा इनके ढेरों सारे पेटल्स होते हैं। इस पौधे की भी प्रूनिंग करके हम छोटा बना के रख सकते हैं। एक बात आप ध्यान रखिए, फूलों वाले पौधों की जब हम प्रूनिंग करते हैं तो इनके ढेरों सारे ब्रांचेज होते हैं। जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होते हैं उतनी ही अधिक फूल लगते हैं। ये भी हमें नर्सरी में पचास से सौ रुपये के बीच में मिल जाता है। अगला हमारा कनेर है। कनेर की बहुत सारी वैरायटी होती है और फूलों की जो डिज़ाइन और कलर बहुत ही अलग अलग हमें नर्सरी में ये सस्ते प्राइस में मिल जाता है। इनकी सिंगल पैटर्न और ऐसे बहुत सारी पैटर्न वाले फ्लावर से मिलते हैं और कलर इनका बहुत ही सुंदर होते हैं। इनकी भी दो वैरायटी होती है, एक देसी और हाइब्रिड, दोनों की सेम केयर करनी पड़ती है और छोटे गमले में लग जाता है और पचास से साठ रुपये में एक पौधा भी मिल जाता है। अगला हमारा चांदनी है। चांदनी की बहुत सारी वैरायटी होती है और ये मात्र तीस रुपये में हमें मिल जाता है। एक परमानेंट पौधा है जो सीजन में ही हमें नर्सरी में देखने को मिलता है। अगला जो हमारा फूल है ये हर किसी को अपने गार्डन में ज़रूर रखना चाहिए। है तो ये सीजन में मिलने वाला, क्योंकि सीजन में इनके अनगिनत कलर के साथ साथ बहुत सारे ऐसे ऐसे वैरायटी आ गए हैं नर्सरी में कि उनको देखकर लेने का मन करता है। और हर वैरायटी के जो फूलों का डिज़ाइन होता है वो बहुत ही अलग होता है और डिज़ाइन को देखकर और कलर को देखकर लेने का मन करता है। ये पौधा हमें पचास से स्टार्ट होके सौ, दो सौ और उससे महँगे भी इनकी प्राइस होती है। इस टाइम ये कटिंग से भी बहुत आराम से लग जाता है, तो आप गुड़हल को ज़रूर ऐड करें। देसी बलसम एक ऐसा पौधा है जो सेल्फ सीडिंग प्लांट है, जिसके फूलों के बहुत सुंदर सुंदर कलर होते हैं। ये भी सिंगल पैटर्न और डबल पैटर्न के भी इनके फूल होते हैं। एक सेल्फ सीडिंग प्लांट है, एक बार गार्डन में आ जाए तो हर साल इनके पौधे हमें फ्री में मिल जाते हैं और मात्र 10 से 15 रुपए में इनका एक पौधा भी हमें नर्सरी में मिलता है। अगला हमारा ये लॉलीपॉप प्लांट है। इसके फूल अभी आना शुरू ही हुआ है क्योंकि मैंने इसकी हार्डी प्रूनिंग कर दी थी और ब्रांच निकलने में थोड़ा सा टाइम लगा और इनके ब्रांच जैसे ही निकलते मैं पिंच करके थोड़ा सा इनको हटा देती हूँ, जिससे और भी अधिक ब्रांच निकले। फूल काफ़ी दिनों तक ये ऐसे ही प्लांट में फ्रेश खिले रहते हैं और ये पौधा बहुत ही सस्ता पौधा है, पंद्रह से बीस रुपए में एक मिल जाता है। अगला एक शुभ प्लांट है जिसे घर में पूरब दक्षिण की तरफ रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये अपराजिता को ज़रूर लगाएं आप, बहुत सुंदर सुंदर इनके कलर होते हैं। मेरे पास इनका ब्लू कलर भी है। इस बार मैं वाइट कलर अपनी सिस्टर के घर से नैनीताल से लेके आई थी इसका छोटा पौधा और अभी ये फ्लावरिंग करना शुरू कर दिया है। तो इनके फूलों को अगर हम ऐसे रिमूव करते हैं तो ये सीड थोड़ा से देर में ग्रो करता है, नहीं तो सीड ग्रो करने में ये अपनी एनर्जी वेस्ट कर देता है, फिर इसमें फूल कम खिलता है। तो दो कलर एक साथ लगाया और सपोर्ट मैंने दे दिया है, ये बहुत ही जल्दी बढ़ जाते हैं। ये चांदनी की मिनी वैरायटी है, जिसकी हाइट बहुत कम रहती है और ढेरों फूल देता है। फूलों की साइज़ थोड़ी सी छोटी होती है, लेकिन छोटे छोटे फूल छोटे छोटे पत्तों में से बहुत ही सुंदर लगता है। इनका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा होता है। ग्रीन कलर में वाइट कलर जो इनके छोटे फूल खिलते हैं, वो दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है। ये पौधा भी हमें ऐसे चालीस से पचास रुपये में मिल जाता है। अगर छोटा पौधा लेंगे तो तीस या पच्चीस रुपये में एक पौधा में मिल जाता है। अगला हमारा बिनका है। बिनका ये हाइब्रिड वैरायटी है। इनकी देसी वैरायटी वो ये होती है। दोनों वैरायटी को हम इस टाइम ज़रूर लगा सकते हैं। सावन में बहुत अधिक मात्रा में फूल देने वाला ये पौधा है और मात्र 25 से 20 रुपए में मिलने वाला ये पौधा होता है। कलर कॉम्बिनेशन इनके अनगिनत होती है। नर्सरी जाएँगे तो ढेरों कलर को आप सस्ते प्राइस में परचेज़ कर सकते हैं। और ये है देसी वैरायटी, देखिए देसी वैरायटी में कितनी अधिक मात्रा में ये फूल देती है। बहुत ही प्यारा पौधा है, इस टाइम आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो ये थे कुछ पौधे जिन्हें सस्ते और टिकाऊ पौधे हैं और छोटे गमले में भी लग जाते हैं और देख रेख बहुत कम करनी पड़ती है। तो आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।